Rahim. Assalamu alaikum students, I am FaizanNoor and you are watching EconomicsTV. Students, आज की इस वीडियो में हम ये सीखेंगे कि डिफरेंट Research Articles जो हैं उनको कैसे search किया जा सकता है और उनको कैसे फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो आप डाउनलोड कर सकते हैं, क्योंकि कुछ Research Articles ऐसे होते हैं जो पेड होते हैं और उन तक एक्सेस लेने के लिए आपको यूएस डॉलर्स में जो है ना वो पेमेंट करना पड़ती है। लेकिन इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि अपने एरिया ऑफ इंटरेस्ट से रिलेटेड जो डिफरेंट क्वालिटेटिव Research Articles हैं आप उनको फाइंड आउट कैसे कर सकते हैं और उनको कैसे फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो डाउनलोड किया जा सकता है। तो उसके लिए सबसे पहले हम गूगल पे जाएंगे और यहाँ पे फॉर एग्जांपल अगर आप पाकिस्तान में रहते हैं तो यहाँ पे आप सिंपल गूगल करेंगे HEC Digital Library. तो HEC Digital Library को जब हम ओपन करेंगे तो इसके डिफरेंट लिंक्स, सब लिंक्स हमारे पास ओपन हो जाएंगे। लाइक इंस्टीट्यूट्स हैं, ई डेटाबेसेस हैं, ई बुक्स हैं, पब्लिक यूनिवर्सिटीज़ हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, यहाँ पे आपको दूसरे नंबर पे ई डेटाबेस जो है ना वो नज़र आ रहा होगा। तो हम क्या करेंगे कि इस ई डेटाबेस पे जो है ना वो क्लिक करेंगे। जब ई डेटाबेस पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आप डिफरेंट आपको सब्जेक्ट स्पेसिफाइड रिसोर्सेज और इसी तरह से जो बेस रिसोर्सेज है वो नज़र आ रहे होंगे। तो सब्जेक्ट स्पेसिफाइज में आप आएँ तो मल्टी डिसिप्लिनरी हमारे पास जो रिसोर्सेज हैं उसके अंदर Taylor&Francis जर्नल्स हैं और उसी तरह से Jstore है और इसी तरह से एल्सवायर है। तो ये डिफरेंट हमारे पास जो है ना वो रिसोर्सेज हैं। अगर आप सोशल साइंसेज से रिलेटेड जो Research Articles हैं वो फाइंड आउट करने जा रहे हैं या इकोनॉमिक्स से रिलेटेड Research Articles आपने जो है ना वो देखने हैं तो उसके लिए आमतौर पर Taylor&Francis और इसी तरह से Jstore जो है उनको इस्तेमाल किया जाता है। तो अगर मैं Taylor&Francis पे जाऊं, इनके जर्नल्स ओपन करूं तो यहाँ पे जो हमारे पास एक्सेस यूआरएल है इसको अगर मैं क्लिक करूं इसके ऊपर तो ये हमारे पास Taylor&Francis ऑनलाइन जो है ना वो आ जाएगा। तो यहाँ पे अगर कोई भी एक आर्टिकल जो है ना वो आप search करना चाहते हैं तो उससे रिलेटेड कीवर्ड आप यहाँ पे जो है ना वो एंटर करेंगे। मिसाल के तौर पे अगर मैं लेदर एक्सपोर्ट्स से रिलेटेड जो Research Articles हैं उनको search करना चाहता हूँ तो ये देखें कि हमारे पास जो है वो यहाँ पे जो आर्टिकल शो हुए हैं वो है 7849। अब यहाँ पे फिल्टर भी आप कर सकते हैं कि एक्सेस टाइप आपको किस तरह की चाहिए, यानी only show content I have full access to और only show open access articles. तो यहाँ पे सारे आर्टिकल्स हैं जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट हैं और जिनके लिए आपको पे भी करना पड़ता है।
अब जो फ्री ऑफ कॉस्ट आर्टिकल्स होते हैं ना, उनकी पहचान क्या होती है, हमें कैसे पता चलता है कि वो फ्री ऑफ कॉस्ट है? तो जो फ्री ऑफ कॉस्ट आर्टिकल्स होते हैं उनकी पहचान ये होती है स्टूडेंट्स कि उसमें इस तरह से ग्रीन जो है ना वो एक हमारी ट्राई एंगल बनी हुई होती है और उस पर टिक का निशान बना हुआ होता है। तो इसका मतलब ये होता है कि इस आर्टिकल के लिए आपको जो है ना वो फुल एक्सेस होती है और विदाउट एनी कॉस्ट आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। जबकि बाकी जितने भी Research Articles हैं वो सारे के सारे जो है ना वो पेड हैं। अगर आपने वो आर्टिकल्स लेने हैं then you have to pay. अब यहाँ पे देखें तो मैंने लेदर एक्सपोर्ट्स लिखा था तो डिफरेंट आर्टिकल्स आ गए, लाइक टॉप पे है determinants of South Africa's exports of leather products, ये नीचे उसके जो है ना वो राइटर्स हैं लाइक आंद्रे सी जॉर्डन है एंड जॉयल एच ईटा है, और ये नीचे वॉल्यूम इशू और सारा कुछ पब्लिकेशन इसकी 2012 के अंदर हुई है। अब यहाँ पे अगर मैं इसको ओपन करूँ, इस पे अगर मैं क्लिक करता हूँ तो ये इसका एब्स्ट्रैक्ट जो है वो हमें जो है ना वो मिल जाएगा। ये देखें एब्स्ट्रैक्ट आप पढ़ सकते हैं। अब अगर एब्स्ट्रैक्ट पढ़ने के बाद आपको लगता है कि ये आर्टिकल एक क्वालिटेटिव आर्टिकल है और आपकी जो रिसर्च फील्ड है उसको ये सपोर्ट करता है, तो आप अगर इसकी गेट एक्सेस पे जाएं, यानी ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये गेट एक्सेस का ऑप्शन है, ये ब्लू अभी मैंने किया है, तो ये जो गेट एक्सेस है इस पे अगर आप क्लिक करते हैं तो ये देखिए डिफरेंट ऑप्शंस आपको एक्सेस के दे रहा है कि परचेज ऑप्शंस हैं कि आप फोर्टी सेवन यू एस डॉलर जो है ना वो दे के इस आर्टिकल को pdf form में जो है ना वो ले सकते हैं। One eighty six U S dollar है और डिफरेंट जो है ना वो आपको ऑप्शंस जो है ना वो दिए गए होंगे। लेकिन आप स्टूडेंट हैं और आप इतनी पेमेंट जो है ना वो नहीं कर सकते किसी एक आर्टिकल के लिए, तो उसके लिए आप क्या करेंगे, उसके लिए हम ये करेंगे कि जो भी हमारे पास डी ओ आई होगा इस आर्टिकल का, यहाँ पे इसको मैं हाईलाइट करता हूँ, this would be the D O I of this article, जिसको मैंने अभी ब्लू हाईलाइट जो किया है। इसको हम क्या करेंगे, इसको हम कॉपी लिंक एड्रेस करेंगे। यहाँ पे ये देखें copy link address, copy link address हमने किया, फिर हम एक न्यू टैब ओपन करेंगे और वहां पे लिखेंगे एस सी आई साई हब। तो ये साई हब जो है ना इसको हम ओपन करेंगे। ये कज़ाकिस्तान के जो है ना वो स्टूडेंट्स ने बनाया है। यहाँ पे आप जितने भी पेड आर्टिकल्स हैं उनको जो है ना वो फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना वो डाउनलोड कर सकते हैं। तो साई हब जो है इस यहाँ पे ये देखिए enter U R L P M I D D O I, तो वो जो D O I link text हमने वहां से कॉपी किया उसको हम यहाँ पे पेस्ट करते हैं। पेस्ट करने के बाद ये राइट साइड पे आपको ऑप्शन नजर आ रहा है ओपन का, हम इस ओपन पे क्लिक करते हैं। जब आप इस ओपन पे क्लिक करेंगे तो ये देखिए राइट साइड पे आपके पास जो है ना वो आर्टिकल शो हो गया है और लेफ्ट साइड पे ये देखिए सेव का ऑप्शन आपको नजर आ रहा होगा, ये वाला। इस सेव पे अगर हम क्लिक करते हैं तो ये आर्टिकल जो है ना वो आपका डाउनलोड होना शुरू हो जाएगा। ये देखें लोअर हमारे लेफ्ट कॉर्नर में ये डाउनलोड हो गया है, इसमें मैं क्लिक करूंगा तो ये मेरा आर्टिकल जो है ना वो ओपन हो जाएगा। So this is very easy way to find out qualitative research articles on different fields of economics और उनको फ्री ऑफ कॉस्ट जो है ना वो आप डाउनलोड भी कर सकते हैं। I hope कि ये वीडियो जो है वो आपको हेल्प देगी अपने रिसर्च वर्क के अंदर, क्योंकि एक अच्छा आर्टिकल सर्च करना और फिर उसको जो है ना वो डाउनलोड करना, ये एक बहुत जो है ना वो अहम हमारे पास जो है ना वो मरहला होता है रिसर्च के अंदर। फिर उसके बाद अगर आप वैसे गूगल पे सर्च करना चाहते हैं कोई आर्टिकल, तो सिंपल आप उस आर्टिकल को उसका जो की हमारे पास वर्ड्स होते हैं उनका नाम लिखें, उनका नाम लिखने के बाद उस आर्टिकल को ओपन करें, उसका डीओआई कॉपी करें और आप उसको जो है ना वो ईजीली जो है ना वो इसी तरह से साई हब पे जाके जो है ना वो आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे आ, मैं यहाँ पे गूगल पे कोई एक जो है ना वो आर्टिकल लिख देता हूँ। मैं यहाँ पे उसी तरह से गूगल करता हूँ लेदर एक्सपोर्ट्स। अब सिंपल लेदर एक्सपोर्ट्स ही मैंने यहाँ पे भी लिखा है गूगल पे, तो यहाँ पे भी आपको डिफरेंट जो है ना वो आर्टिकल जो है ना वो मिल जाएंगे लेदर एक्सपोर्ट से रिलेटेड। जो भी मटेरियल होगा वो नीचे आपको ये देखें डिफरेंट आ रहा है। जैसे ये पाकिस्तान लेदर एक्सपोर्ट्स है, ये डिफरेंट हमारे पास रिजल्ट्स हैं इसके। लेकिन अगर आप Research Articles लेना चाहते हैं तो आप लेदर एक्सपोर्ट्स के साथ जो है ना वो लिखेंगे research sorry sorry research articles. मैं यहाँ पे इसको पूरा लिखता हूँ क्योंकि हम गूगल कर रहे हैं, किसी जर्नल पे नहीं है, तो यहाँ पे हमें पूरा जो है ना उनको हिंट देने। ये देखें scholarly articles of leather exports research articles, ये देखें ये डिफरेंट आपके पास आ रहे हैं, leather exports and illusory boom, Jstore का determinants of leather goods exports case of Pakistan है। ये 21 के अंदर जो है ना ये 2021 के अंदर ये आर्टिकल जो है ना I think publish हुआ है। Let me open this article. इस आर्टिकल को अगर हम ओपन करें तो ये देखें 2013 में, जनवरी 2013 में ये हुआ है अब्दुल गफूर अवान साहब की। अब इसकी ओपन एक्सेस है आपको, तो download full PDF text आप यहाँ से कर सकते हैं। अगर यहाँ से नहीं हो रहा और आप इसको जो है ना वो डाउनलोड करना चाहते हैं साई हब से, तो आ, उसका एक मेथड ये भी होता है कि आप आर्टिकल का पूरा नेम जो है, अब ये आर्टिकल चूंकि pdf में अवेलेबल है तो आपको साई हब में जाने की जरूरत नहीं है, आप यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। इसी तरह से ये the impact of decline in leather exports on leather industry, ये एक हमारे पास जो है ना वो फॉर एग्जांपल एक आर्टिकल है, let me open it. अगर हम इसका जो है ना वो लिंक ओपन करें तो हमें यहाँ पे ये हमें ले जाएगा जहाँ पे जिस आ, आ, आपके जो है ना वो जर्नल में ये आर्टिकल जो है ना वो मौजूद है, तो वहाँ से हम इसका डीओआई नंबर लेंगे और उस डीओआई नंबर को हम साई हब जो है उस पे जाके जो है ना वो पेस्ट करेंगे और फिर जब उसको ओपन करेंगे तो हमारे पास वो आर्टिकल जो है ना वो ओपन हो जाएगा। फिर उसको सेव के ऑप्शन पे जाएंगे, उसको सेव करेंगे तो वो हमारा जो आर्टिकल होगा वो सेव हो जाएगा। लुक एट it, तो ये इसका एब्स्ट्रैक्ट हमें दिया हुआ है।
ये मैं बताया कि इसके अंदर जो है ना वो क्या क्या मतलब जो है ना वो आर्टिकल में चीज़ें हैं। ये किरण अजीम ने जो है ना ये आर्टिकल दिया, ये भी pdf में वैसे दिया हुआ है, फुल टेक्स्ट pdf form में है, तो इसको भी जो है ना वो इसका डीओआई नंबर जो है ना वो तलाश करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये ओपन एक्सेस में है। तो आमतौर पे जो पेड आर्टिकल्स होते हैं जैसे Jstore में है या Taylor&Francis में है, तो उनको या ScienceDirect में जो है ना वो है, तो उनको आप जो है ना वो इजीली डीओआई नंबर जो है ना वो लेके उसको जो है ना वो साई हब से जो है ना वो डाउनलोड कर सकते हैं। So this is end of our today's video. अगर इससे रिलेटेड मज़ीद आपकी कोई क्वेरी है तो आप जो है ना वो लाजमी कमेंट करें, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें और दूसरे अपने फ्रेंड्स के साथ, स्टूडेंट्स के साथ शेयर करें ताकि वो भी इससे जो है ना वो मुस्तफ़ीद हो सकें। Till now this is end, wish you best of luck. अल्लाह।